तो बच्चो आपका EBS का चैप्टा टू चल रहा है, जिसमें हम पढ़ रहे हैं, फैमिली जो हैं बच्चो क्यों माइगरेट करते हैं, क्यों वो एक जगे से दूसरी जगे जाते हैं, तो देखिए ऐसी ही यहाँ पर एक गाउं की स्टोरी है, एक टाउन की स्टोरी है, देख कोट, इन डूंगरपूर डिस्ट्रिक्ट, तो बच्चो डूंगरपूर डिस्ट्रिक्ट के अंदर, डूंगरपूर जिले के अंदर, वहाँ पर एक टाउन है, एक कस्वा है, जिसका नाम है गलिया कोट, यहाँ पर दे वर्ल्ड फेमस होली स्रेंड ओफ मुस्लिम सैंट, फकरदीन, फकरदीन, यहाँ इस गाउं में वर्ल्ड फेमस एक पवित्र मुसल्मानों की बच्चो एक इमारत है, देखें, और उनका नाम था संत फकरदीन, और इसके अलावा सीतला माता टेम्पल है, जैन टेम्पल है एक, एंड सोमनाथ टेम्पल है वहाँ पर, विच आर एंड एक्सिलेंट एक्जांपल्स अफ आर्किटेक्चर तो वहाँ पर बच्चो मली बहुत ही एक्सिलेंट बिल्डिंग्स बनी हुए हैं, ठेके बहुत आच्छी टेम्पल्स बनी हुए हैं, दू टू दू लेकिन बच्चो वहां क्या हुआ? वहां पे एक डैम बनाय गया due to construction of कणाना डैम in गुजरात एस्टेट के अंदर बच्चो एक कणाना डैम बनाय गया इस एरिया बेकेम ये लो लेंग एरिया जिसकी बज़े से क्या हो गया? वो एरिया जो है कैसा हो गया? लो लेंग एरिया हो गया यहनी नीचा हो गया क्योंकि डेम बनाते हैं तो बच्चों उसकी खुदाई गरी जाती है है ना होरूंचूंची देवारे बने जाती है साइड वह मिट्टी की जाती है जिससे क्या होता है वो एरिया नीच अपड़ जाता है जहां से मिट्टी उठाई जाती है वाटर स्टाड़ अक्युमिलेटिंग इन दे टाउं दूरिंग दे रेनी सीजन इसकी वज़े से क्या हुआ बच्चों वहाँ पर पानी जो है अक्युमिलेटिंग वहला एकटा होना स्टाट हो है बारिश के मौसम में वहाँ पानी भढ़ जाता था therefore इसलिए the government constructed तो government ने क्या किये बच्चों government ने बनाए constructed वहला बनाए क्या बनाए houses for the people लोगों के लिए घर बनाए at another place दूसरी जगे पर and also provided facilities like schools, hospitals, etc बल्ला उन लोगों के लिए जो गाउं में रहते थे बारिश का पानी बढ़ जाता था लोग परिशान हुआ करते थे तो government ने उन लोगों को दूसरी जगे shift किया और उनके लिए विवस्ताएं की रहने की, hospitals की, schools की सावरा कुछ today this place is known as rehabilitation colony इसलिए आज इसको क्या कहते ही, rehabilitation colony का जाता है इस तरह से बच्चों जब परिवार, बहुत सारे परिवार, अगर एक जगे से दूसरी जगे shift हो जाते ही ठीक है, तो उसको कहते है, rehabilitation यानि परवारा दिले shift हो जाते है बट लेकिन, there are some people who have not left their farms लेकिन बच्चों फिर भी कुछ लोग थी, जोनोंने अपने घर नहीं छोड़े थी ठीक है, their farms, fields and are still living there वो अभी भी वहां रह रहे हैं, जोनोंने अपने घर नहीं छोड़े थी due to the construction of dam, the people living in that area had to leave their homes तो बच्चों, dam बनने के बज़े से लोगों को अपने घर वहां से छोड़ने पड़ते हैं क्यों छोड़ने पड़ते हैं, क्योंकि वहां फिर पानी भढ़ जाएगा तो लोगों को समझना है रहेंगे, तो कैसे वो रहेंगे, है ना दोसरा है, why are the dams constructed, तो बच्चों dams क्यों बनाए जाते हैं, dams बनाना ही बच्चों बहुत जरूरी होता है देखो हमारे देश में जो है ना, खिती ही main occupation है लोगों का, ठीक है, और उसके लिए पानी चाहिए खिती के लिए, अब बारिस के वरोसी बैठे रहेंगे, तो फिर ऐसे तो सूखा पड़ जाएगे, ऐसे तो अनाज कहां से क्या आएगा, अकाल पड़ जाएगा, तो कभी बारिस नहीं होती है, तो इस वज़े से क्या होता है बच्चों, फिर dams में से पानी छोड़ दिया जाता है, इसे चाहिए के लिए, खितों के लिए, और कभी ज़्यादा बारिस हो जाती है, तो वो पानी फिर ऐसी जाएगा, वेस्ट जाएगा, और कहीं भरेगा, कहीं बांड लाएगा, तो वो पानी भी उस डैम में स्टोर होता रहता है, ठीक है? If you are giving a responsibility to rehabilitate people in a new place, which families will you provide, which facilities will you provide to them? यानि आप मानलोग किसी परवारों, कई परवार हैं, उनको आप एक जगे से दूसरी जगे सिफ्ट होने के लिए बोलो, rehabilitate करो उनको, तो किस तरह के facilities उनको परवाइड कराने होगी? तो बच्चों उनको रहने की विवस्ता सबसे पहले करने होगी, उनके लिए बच्चों है, उनके बच्चों के लिए schools के विवस्ता करने होगी, और कोई बीमारी हो जाएक विलाज के लिए, तो hospitals का रिंजमेंट करना होगा, पानी है, लाइट है, सारी विवस्ताओं का इं migrate कर रहे हैं ठीक है वहाँ जाके बसेंगे तो वह rehabilitated हो जाएंगे ओकी इस तरह से बच्चो हमने देखा finally earlier the food food की लिए clothing and shelter were the basic needs of the people शुरूब में पहले क्या होता था बच्चो आदमी की जो basic जरूरती थी वो क्या थी रोटी कपड़ा मकान लेकिन बट लेकिन आज now food, clothing, shelter, education भी है, employment भी है and other comforts have became the basic necessities इसके अलावा रोटी कपड़ा मकान के अलावा पढ़ाई भी है, रोजगार भी है, दूसरे comforts हैं वो भी चाहिए होते हैं due to this इसकी कारण many people are migrating from their hometowns and living at other places इस बज़े से लोग एक जगे से shift हो करके दूसरी जगे जाते हैं, चेके तो इसी के साथ बच्चों आपका chapter होता है, finish, okay